नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकित और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल MeditopTv में। आज हम आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेके आए हैं। कृपया वीडियो को लास्ट तक देखें और पूरी जानकारी प्राप्त करें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जब भी हम बीमार होते हैं तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर हमें एक पर्चे पर दवाइयाँ लिख देते हैं, लेकिन दवाइयों के साथ साथ वो कुछ मेडिकल एब्रीविएशंस भी यूज़ करते हैं, जैसे कि कोई भी टैबलेट लिख दी, उसके सामने OD, BD, TDS ऐसा भी लिख देते हैं, लेकिन हम ये समझ नहीं पाते हैं कि इनका meaning क्या है। आज हम आपको पूरी डिटेल में बताने वाले हैं कि OD, BD, TDS और भी बहुत सारी मेडिकल टर्मिनोलॉजी के बारे में कि इनका असली meaning क्या होता है।
चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि आगे आने वाली जानकारियां भी आपको मिलती रहें।
OD Latin word है ओमनी इन डाई। अगर आपके पर्चे पर किसी भी दवाई के सामने OD लिखा है तो इसका मतलब है वंस ए डे, यानी आपको ये दवाई 24 घंटे में सिर्फ एक बार ही खानी है। BD Latin word है बिस इन डाई। अगर आपके पर्चे पर किसी भी दवाई के सामने BD लिखा है तो इसका मतलब है टू टाइम्स ए डे, यानी ये दवाई आपको 24 घंटे में दो बार खानी है, प्रत्येक 12-12 घंटे में आपको खाना है। TDS Latin word है टर डाई सुमेंडम, जिसका मतलब है थ्री टाइम्स ए डे। अगर आपके पर्चे पर किसी भी दवाई के सामने TDS लिखा है तो इसका मतलब हुआ आपको ये दवाई 24 घंटे में तीन बार खानी है और आपको ये दवाई हर 8-8 घंटे में खानी है। QID Latin word है क्वार्टर इन डाई। अगर आपके पर्चे पर किसी भी दवाई के सामने QID लिखा है तो इसका मतलब है फोर टाइम्स ए डे, यानी आपको 24 घंटे में ये दवाई चार बार खानी है। आप इस दवाई को प्रत्येक छः छः घंटे में खा सकते हैं। HS Latin word है होरा सोमनी। HS का मतलब हो गया एट बेड टाइम, जब आप सोने जा रहे हों तभी आपको वो दवाई खानी है। STAT Latin word है स्टार्टिम, जिसका मतलब हुआ इमीडिएटली, यानी अगर आपके पर्चे पर किसी भी दवाई के सामने STAT लिखा है तो वो दवाई आपको तुरंत खानी होगी। SOS Latin word है सी ओप्स सिट, जिसका मतलब हुआ if necessary, यानी ज़रूरत पड़ने पर। अगर आपके दवाई के सामने SOS लिखा है तो वो दवाई आपको तभी खाना है जब उसकी ज़रूरत हो। डॉक्टर्स किसी भी दवाई के सामने ऐसा लिख देते हैं जो आपको ज़रूरत पड़ने पर ही खानी होती है। PO Latin word है पर ओस, यानी ओरली।
अधिकतर दवाइयों के सामने PO लिखा होता है, जो टैबलेट्स होती हैं तो वो माउथ से खानी होती हैं। NPO लैटिन वर्ड है निल पर ओस, यानी नथिंग बाय माउथ, मुंह से कुछ भी नहीं खाना है। कई बार ऐसी समस्या हो जाती है कि हम माउथ से कुछ नहीं खा पाते हैं या हम पचा नहीं पाते हैं, वोमिटिंग होती है, तो इस कंडीशन में डॉक्टर्स हमें NPO कर देते हैं। QOD लैटिन वर्ड है क्वेक्यू अल्ट्रा डाई, जिसका मतलब हो गया अल्टरनेट डे, यानी आपको ये दवाई एक एक दिन छोड़कर खानी है। जैसे कि आज खा लिया तो कल छोड़कर फिर परसों खाना है। A ओब्लिक डी, अगर आपके पर्चे पर ए ओब्लिक डी लिखा है तो इसका भी मतलब अल्टरनेट डे है, यानी ये दवाई भी आपको एक एक दिन छोड़कर लेना है। अगर आपके पर्चे पर कोई दवाई लिखी है और उसके सामने सी के ऊपर ये बार लगा हुआ है तो इसका लैटिन वर्ड हुआ कम, यानी विद, यानी साथ में। डॉक्टर्स किसी भी दवाई के सामने लिख देते हैं, इसको हम विद बोलते हैं, वो दवाई हमें उसी चीज़ के साथ खानी होती है। AC लैटिन वर्ड है एंटीसिबम, जिसका मतलब हुआ बिफोर मील, यानी ये medicine हमें खाने से पहले लेना है। PC लैटिन वर्ड है पोस्ट मेरिडियम, यानी आफ्टर फूड, मतलब ये दवाई हमको खाने के बाद लेना है। अगर आपके पर्चे पर किसी दवाई के सामने BBF लिखा है तो इसका मतलब है बिफोर ब्रेकफास्ट, यानी ये दवाई आपको नाश्ते से पहले खाना है। ABF, अगर आपके पर्चे पर दवाई के सामने ABF लिखा है तो इसका मतलब है आफ्टर ब्रेकफास्ट, यानी कि ये दवाई आपको नाश्ते के बाद खाना है। अगर आपके पर्चे पर किसी दवाई के सामने ES लिखा है तो इसका मतलब हुआ एम्प्टी स्टोमक, यानी ये दवाई आपको खाली पेट खानी है। SL, अगर आपके पर्चे पर किसी दवाई के सामने SL लिखा है तो इसका मतलब है सबलिंगल, यानी ये दवाई आपको जीभ के नीचे रखना है। अगर आपको आँख की प्रॉब्लम है और आपके पर्चे पर OD लिखा है, जिसका लैटिन वर्ड है ओकुलस डेक्स्टर, यानी राइट आई, यानी सीधी आँख, वो दवाई आपको सीधी आँख में यूज़ करनी है। OS लैटिन वर्ड है ओकुलस सिनिस्टर, यानी लेफ्ट आई, यानी बाईं आँख, वो दवाई आपको बाईं आँख में इस्तेमाल करनी है। OU लैटिन वर्ड है ओकुलस यूटरक्यू, जिसका मतलब हुआ बोथ आइज, यानी दोनों आँख, वो दवाई आपको दोनों आँख में इस्तेमाल करनी है।
AD Latin word है ओरिस डेक्स्ट्रा यानी राइट ईयर यानी दायां कान। अगर आपको कान की प्रॉब्लम है और आपके पर्चे पर दवाई के सामने AD लिखा है तो इसका मतलब हुआ राइट ईयर, वो दवाई आपको दाएं कान में इस्तेमाल करनी है। AS Latin word है ओरिस सिनिस्ट्रा यानी लेफ्ट ईयर यानी बायां कान। अगर आपके पर्चे पर किसी दवाई के सामने AS लिखा है तो वो दवाई आपको अपने बाएं कान में इस्तेमाल करनी है। AU Latin word है ओरिस यूटरक्यू यानी बोथ ईयर्स मतलब दोनों कान। अगर आपके पर्चे पर AU लिखा है दवाई के सामने तो आपको वो दवाई अपने दोनों कान में इस्तेमाल करनी है। जिसको इंजेक्शन लगने होते हैं तो डॉक्टर इंजेक्शन के सामने AMP लिख देते हैं, यानी इसका लेटिन वर्ड हुआ एम्पुला यानी एम्पुल इंजेक्शन की सीसी। एम्पुल वो होते हैं जिनको ऊपर से तोड़ के सिरिंज में भरा जाता है, उनको एम्पुल कहते हैं। कैप्सूल के लिए डॉक्टर CAP use करते हैं, जिसका लेटिन वर्ड है कैप्सुला यानी कैप्सूल। टैबलेट्स के लिए doctor short form TAB use करते हैं, जिसका लेटिन वर्ड है टबेला यानी टैबलेट और हिंदी मीनिंग है इसका गोली। सिरप के लिए doctor short form SYR या SYP use करते हैं, जिसका लेटिन वर्ड है सिरूपस यानी सिरप मतलब पीने की दवाई। अगर किसी भी इंजेक्शन के सामने IM लिखा है तो इसका मतलब हुआ इंट्रामस्कुलर यानी ये इंजेक्शन सिर्फ मांस में लगवाना है। अगर इंजेक्शन के सामने IV लिखा है तो इसका मतलब हुआ इंट्रावेनस यानी ये इंजेक्शन सिर्फ नस में लगवाना है। अगर किसी भी इंजेक्शन के सामने SC लिखा है तो इसका मतलब हुआ सबक्यूटेनियस यानी ये इंजेक्शन आपको खाल के नीचे लगवाना है।
हमें उम्मीद है आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। आपकी सपोर्ट से हमें मोटिवेशन मिलता है। जल्द ही मिलते हैं अगली नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।